रिया कर रही है अपने बच्चाओ आज तक पर क्यों दे रहा है अब आज तक रिया का साथ राजदीव सर्देसाई जो आज तक कॉंग्रेस का साथ देदा था वो इसमें क्यों मिला हाई फेंड्स मैं हूँ आपका तोस्ट रूपम एक बार फिर आप से ये शेयर करनी कुछ important facts सुषान सिंग राजपुत के case में आज इस case में जो हो रहा है वो बहुत ज्यादा बचकाना हरकत कह सकता है इसमें जो पॉर्टिस हो रही है वो आज से 20 साल पुरानी वाली खेली जा रही है जो हम सुषान सिंग राजपुत के अंगल बिल्कुल है जिनोंने हमारे इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है रिक्वेस्ट करोगा आप जरूर देखें क्योंकि उसमें हमने इस अंगल के बारे में डीटेल में बात की है आप सुषान फैन से रिक्वेस्ट करोगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट और हमारे थॉट्स सबसे पहले मिल सकें कमेंट में हैश्टेग जस्टिस वा सुषान लिक्ना ना भूलें और आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें ये आपका अपना चैनल है और मैं हूँ आपकी आवास अब इस केस में जब से ड्रॉट्स का एंगल आया है तो रिया कुशिश कर रही थी कि वो ये सब को बताए कि सुषान ड्रॉट्स लेगा था और वो उससे ये छुड़वाना चाती थी लेकिन उसके ड्रॉट्स लेगा उसका साथ नहीं दिया क्योंकि ड्रॉट्स का जिक्रॉट्स के वाट्स लेगा उसके मेसेज में 2017 से था जब वो सुषान की गल्फिन नहीं थी रिया का यह कहना कि वो फ्लाइट में डर्ते थे यह बहुत जादा हशeur पाद है क्योंकि जो बन्दा फ्लाइट उडाना सिख रहा था इन फैक्ट अे यर लाईसेस की तैयरी कर रहा था उसके बारे में यह कहना कि वो फ्लाइट से डर रहा था बिल्कुल ही बेतुका है मतलब अब उसे कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या कहें और क्या नहीं रिया आज अपने चौकिदार का पिक डालके साहन उभुती लेने की कोशिश कर रही थी कि उस पे मीडिया वाले अटैक कर रहे है क्यों सुशान के पिता के लिए उसके मन में कोई साहन उभुती नहीं है आज सुशान के पापा ने सीधे कह दिया कि रिया धीरे धीरे सुशान को जहर दे रही थी अब ये भी कोई आश्चर की बात नहीं होगी नार्कोटिक्स कंट्रोल पीरो यानि NCP टीम ने अब ये क्लेम पुक्ता कर दिया है कि रिया और सैम्यूल मिरांडा सुशान के पैसों को अपने फायदे के लिए इस्तमाल कर रहे थे NCP की टीम आज बेली से पहुंचते ही काम पे लग गी मुंबई में उन्होंने रिया के पिता इकलाफ समन्जारिंग किया और उनको बुलाकर उनके स्टेटमेंट को भी रिकॉर्ड किया आज तक को हम सब जानते हैं कि वो कॉंग्रेस की सफाई पेश करता है और वो एन्टी गोवर्मेंट आइमीन बीजेपी के अगेंस्ट में ही रहता है फिर अचानक वो रिया को क्यों बचाने के लिए ये इंटेव्यू रखा सोचने की बात है क्या कॉंग्रेस भी इसमें इन्वार्ड है सोचे सोच के देखे जरा अंत में आप सबसे यही काऊंगा अब पिठानी ने कबूला है अब वो दिन दू नहीं जब रिया भी मूँ खोलीगी तब ये सारा माहौल कैसा होने वाला है वो बहुत ही भयानक लग रहा है सोचे सोच के देखे जरा क्या यह केस से इंपक्ट आएगा पूरे बॉलिवड में आप भी सोचे मैं भी सोचता हूँ और मिलता हूँ अगले वीडियो में कमें पे हैश्टाग जस्टिस वा सुशान लिखना ना भूले और आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करें रिक्वेस्ट करूगा कि आप सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को दबा दे ताकि नेक्स वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आपको आटोमेटिकली आ जाए ये आपका अपना चैनल है और मैं हूँ आपकी आवाज रूपम